नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे।
NEET PG entrance crack करने का सबसे best strategy क्या है। ये वीडियो बनाने का मेरा आइडिया तब आया जब इस टॉपिक के बारे में मैं 20-25 वीडियो youtube में देखा। कोई कह रहा था कि मैं सिर्फ एमसीक्यू बुक से ही पढ़ा, मैंने हैरिसन को हाथ भी नहीं लगाया। किसी ने कहा कि कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी होता है, फिजूल में बहुत ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व मत करो, उससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। किसी ने कहा कि एमसीक्यू के बुक्स को हाथ भी मत लगाओ। को ऐसे बहुत सारे स्ट्रेटजीज वाले वीडियो मैंने देखे। मुझे थोड़ा अजीब लगा क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है उससे मुझे तो यही लगता है कि एक्चुअली में the best strategy is no strategy. इसका मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ। सोचिए कि एक लाख स्टूडेंट एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनमें से दस हज़ार लोगों ने कोई एक वीडियो ऐसा youtube में देखा, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों ने जो फर्स्ट रैंक किया है उसका वीडियो देखा, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों ने जो सेकंड रैंक किया है उसका वीडियो देखा, और तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों ने जो थर्ड हुआ है उसका वीडियो देखा। उन लोगों के strategy फॉलो करके पढ़ाई किया। तो जब एग्ज़ाम का रिजल्ट निकलेगा तो क्या ऐसा होगा, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों का रैंक आएगा एक, तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों का रैंक आएगा दो, और तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस लोगों का रैंक आएगा थ्री। ऐसा हो सकता है? कभी नहीं हो सकता। जिनको फर्स्ट होना है वो फर्स्ट ही होंगे, जिनको सेकंड होना है सेकंड होंगे, जिनको थर्ड होना है थर्ड होंगे। टॉप हंड्रेड में जो रैंक करते हैं वो खुद कभी नहीं बता सकते कि वो टॉप हंड्रेड में रैंक करेंगे। उनको शायद इतना पता होता है कि हाँ मेरा प्रिपरेशन अच्छा है, मैं रैंक कर जाऊंगा, लेकिन हंड्रेड के अंदर ही रैंक होगा या मैं फर्स्ट आऊँगा, सेकंड आऊँगा, थर्ड आऊँगा, ये सोच के कोई पढ़ाई करेगा कि मुझे फर्स्ट ही आना है, आ, ऐसा मुझे नहीं लगता कोई ये strategy फॉलो कर सकता है या ये करने से कुछ फ़ायदा हो सकता है। जिसने भी रैंक किया होगा उसने खुद अपना strategy खुद बनाया होगा, उसका strategy बाकियों के strategy से अलग होगा। एक तो बात है कि coaching सेंटर में प-, पढ़ना चाहिए या नहीं चाहिए। मैंने तो जब एमबीबीएस के एंट्रेंस के लिए पढ़ाई किया था तब भी कोई कोचिंग सेंटर में पढ़ाई नहीं किया, जब एमडी एंट्रेंस के लिए पढ़ाई किया तब भी कोई कोचिंग सेंटर में पढ़ाई नहीं किया। पहले तो मेड़ो नहीं हुआ करता था हमारे टाइम में, अब तो मेड़ो आ चुका है। पहले हमारे टाइम पे तो कोचिंग सेंटर ज़्यादातर लोग ज्वाइन करते थे। देखिए मेरा बैच में हम जो तीन चार लोग एक साथ पढ़ाई कर रहे थे तो उनमें से दो लोग थे जो कोचिंग सेंटर में भर्ती हुए थे हमारे क्लोज चार फ्रेंड्स में से, और बाकी मैं और दूसरा एक लड़का था, हम दोनों कोचिंग सेंटर में भर्ती नहीं हुए थे। जो दोनों कोचिंग सेंटर में भर्ती हुए थे उनमें से एक का रैंक मेरे जैसा ही आया, दूसरे का रैंक मेरे से बहुत पीछे आया, तीसरा जो मेरे जैसा ही कोचिंग सेंटर में भर्ती नहीं हुआ था उसका भी रैंक मेरे से बहुत पीछे आया। तो इसका मतलब क्या है कि कोचिंग सेंटर में भर्ती आप होइए या ना होइए उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। फ़र्क सिर्फ एक ही चीज़ से पड़ता है कि आप कंपटीशन में कितना अच्छा कर रहे हैं। तो एक्चुअली में strategy क्या है? देखिए, मेरे ख्याल में strategy यही है कि आपको लगातार कंपटीशन में बने रहना है। इसका मतलब ये है कि आपको किसी न किसी एक या दो मॉक टेस्ट वाले सीरीज़ में ज्वाइन करना है, ये आपको करना ही है और यही एक ही strategy है और कोई भी strategy नहीं है। पढ़ाई आप कैसे करेंगे, आप बुक से पढ़ेंगे या आप एमसीक्यू बुक से पढ़ेंगे, टेक्स्ट बुक से पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे या एमसीक्यू क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे, इस चीज़ों से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए, मैंने कभी भी कॉन्सेप्ट के ऊपर कुछ ध्यान नहीं दिया। बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया कि टेक्स्ट बुक पढ़ना चाहिए, हैरिसन नहीं पढ़ोगे तो कभी एमडी एंट्रेंस क्रैक नहीं कर सकते। लेकिन देखिए, मैंने ये सब कुछ फॉलो नहीं किया। मैंने सिर्फ एमसीक्यू के ऊपर ही ज़्यादा ध्यान दिया और मेरा रैंक आ गया। लेकिन ऐसा भी लोग हैं जिन्होंने एमसीक्यू के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, टेक्स्ट बुक ही अच्छे से पढ़े, उनका भी अच्छा रैंक आया, उन्होंने भी अच्छा सब्जेक्ट लिया। तो strategy एक एक का एक एक तरीके का होता है कि वो पढ़ाई कैसे करेंगे, वो नॉलेज कैसे गेन करेंगे। देखिए, अल्टीमेटली आपको एग्ज़ाम में जाके राइट आंसर में टिक करना है, तो वो राइट आंसर आप कैसे क्लिक करेंगे उसका strategy अलग-अलग होगा। लेकिन strategy एक ही है, वो है कि आपको कंपटीशन में बने रहना है। मतलब ऑल इंडिया बेसिस में जितने सारे मॉक टेस्ट सेंटर्स हैं उनमें से टॉप के किसी एक या दो में आपको एनरोल करना है और हर हफ्ते आपको मॉक टेस्ट देना है। देखिए, मेरा strategy पढ़ने का क्या था ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन मॉक टेस्ट का strategy मेरा यही था, अगर मैं सब्जेक्ट वाइज जो मॉक टेस्ट होता है उसमें पहले टेंथ के अंदर रैंक करूँगा और जो मंथ के एंड में एक ग्रैंड टेस्ट होता है उसमें मैं कोशिश करता था कि एटलीस्ट टॉप हंड्रेड या टॉप टू हंड्रेड के अंदर रैंक करूँ। तो हमेशा ये पॉसिबल नहीं होता था। कुछ कुछ ऐसे सब्जेक्ट थे जिसमें मैंने टॉप टेन के अंदर रैंक किया, कुछ सब्जेक्ट में टॉप टेन के बाहर रैंक किया, कुछ सब्जेक्ट में बहुत ख़राब हुआ। और मॉक टेस्ट में भी ऐसा होता था कि कुछ मॉक टेस्ट में मैंने तीन सौ के अंदर रैंक किया, कुछ में दो सौ के अंदर रैंक किया। जब आखिर के दिन आ गए थे तभी मॉक टेस्ट मेरा थोड़ा अच्छा होने लगा। तभी एक बार मेरा दो सौ छः रैंक आया पूरे इंडिया में, एक बार एक सौ अस्सी रैंक आया। सौ के अंदर कभी आया नहीं, लेकिन कोशिश ऐसा करना चाहिए कि सौ के अंदर आपके रैंक आ जाए। तो अगर आप कंपटीशन में बने रहेंगे तो आप एंट्रेंस क्रैक कर लेंगे, क्योंकि देखिए जो लोग आपके साथ मॉक टेस्ट दे रहे हैं वही आपके साथ फाइनल एग्ज़ाम देंगे। तो आप साल के शुरुआत से अगर उनसे कॉम्पीट करेंगे तो at the end of the year आपको उन्हें ही कंपटीशन में बीट करना है। तो शुरू से अगर आप उनसे कॉम्पीट करेंगे और शुरू से उनको बीट करते जाएंगे तो एंड में भी आप उनको बीट कर जाएंगे।
लेकिन अगर आप मॉक टेस्ट नहीं देंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है या एमसीक्यू बुक से पढ़ना है या कोचिंग सेंटर ज्वाइन करना है, इस सब में टाइम बर्बाद करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। पढ़ाई आप किससे भी कीजिए, आपको नॉलेज गेन करना होगा, वो आप कहाँ से करेंगे वो आपके ऊपर डिपेंड है। आप 2-3 लाख एमसीक्यू का आंसर पूरा रट के सही आंसर को क्लिक करेंगे या आप पूरा हैरिसन को रट के सही आंसर को क्लिक करेंगे, ये आपके ऊपर है। आपको सही आंसर को क्लिक करना है और उसका strategy आपको खुद बनाना है कि आपको कैसे सही आंसर को क्लिक करना है। और ये strategy हर महीने आप चेंज कर सकते हैं अपने रिजल्ट देख देख के, या हर हफ्ते आप चेंज कर सकते हैं अपना रिजल्ट देख देख के। कोई एक strategy बना के चलेंगे और वो strategy at the end of the year fail हो गया तो आपका पूरा एक साल बर्बाद हो जाएगा। ये नहीं होने देना है। तो आपको क्या करना है, आपको हर हफ्ते मॉक टेस्ट देना है और ट्राई करना है कि हर मॉक टेस्ट में जो सब्जेक्ट वाइज मॉक टेस्ट होता है उसमें जो ग्रैंड टेस्ट होता है उसमें पहले 100 के अंदर रैंक करने के लिए। ये अगर आप पूरे साल अचीव कर पाएंगे तो आप अच्छा रैंक ज़रूर ले आ पाएंगे। मेरा स्टेट का रैंक 100 के अंदर था जनरल कैटेगरी में, मैं जनरल कास्ट का हूँ, तो उससे मैंने dermatology उठाया था। देखिए, सभी फर्स्ट नहीं होंगे, सभी सेकंड नहीं होंगे, सभी 100 के अंदर नहीं आएंगे, क्योंकि एक सिंपल कैलकुलेशन है दोस्तों। वो देखिए, हर साल करीब 80,000 लोग एमबीबीएस बनते हैं और हर साल सिर्फ 40,000 लोग ही एमडी एंट्रेंस क्रैक करते हैं, क्योंकि उतना ही सीट है सब कुछ मिला के। तो अभी डीएनबी को भी आप अंदर ले लेंगे तो वो खूब 44,000 बन जाएगा। देखिए, जितना लोग एमबीबीएस पास करेंगे उनमें से सिर्फ 50% ही एमडी कर पाएंगे, बाकी 50% एमडी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो आप कुछ भी strategy फॉलो कर लीजिए, एंड में आपको रिजल्ट लाना है। तो strategy से फ़र्क नहीं पड़ता है, strategy अपने आप के लिए खुद को सेट करना होगा कि कौन से strategy से पढ़ाई करने में आपको अच्छा रैंक आ रहा है, क्योंकि रैंक इंपॉर्टेंट है, strategy इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको अगर कंपटीशन में बने रहना है तो आपको हर 2-3 हफ्ते में या हर एक महीने में खुद के strategy को चेंज करना पड़ सकता है। अगर आपने सोचिए एनाटॉमी वाले जो पेपर है उसमें एनाटॉमी का बुक आपने पूरा अच्छे से पढ़ा, पढ़ के आपने एग्ज़ाम दिया और देखा कि आपका रैंक 600 या 700 आया, इसका मतलब बुक पढ़ के आप एग्ज़ाम देंगे तो आपका सक्सेस नहीं मिलेगा। तो अब फिजियोलॉजी वाला जो एग्ज़ाम होगा वो आप अगर सिर्फ एमसीक्यू बुक से पढ़ के देंगे, अगर उसमें भी आपका रैंक देखे कि चार सौ छः सौ आ रहा है, तो उसका मतलब एमसीक्यू बुक का जो थ्योरी है वो भी पढ़ने से आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। जब आप बायोकेमिस्ट्री का एग्ज़ाम देंगे तब अगर आप सिर्फ एमसीक्यू ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करके एग्ज़ाम देंगे और आप देखें कि उससे आपको हंड्रेड के अंदर रैंक आ गया, ऐसे तीन प्रोसीड्योर मैंने बताए जिससे आपका रैंक अच्छा आएगा। आपको वही strategy फॉलो करना है और वो strategy आपके लिए कौन सा होने वाला है वो अगर आप साल के शुरुआत में ही समझ जाएंगे तो आपके लिए सबसे अच्छा होगा, लेकिन वो समझने में आप जितना लेट करेंगे उतना आपके लिए नुकसान होगा। तो आप अगर किसी एक टॉपर के strategy को फॉलो करने बैठ जाएंगे और वो strategy आपके लिए गलत साबित होगा एकदम फाइनल एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के बाद, फिर आप कुछ नहीं कर सकते, आपका एक, एक साल बर्बाद हो गया। तो वैसे strategy के पीछे मत भागिए, किसने टॉप किया है, किसने एम्स में टॉप किया है, किसने जिपमार में, किसने पीजीआई चंडीगढ़ में कितना रैंक लाया है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको आपका strategy खुद से बनाना है और सिर्फ जो mock test होता है उसमें अच्छा रैंक लाने का साल के शुरू से आखिर तक ट्राई करना है, उसके लिए लड़ाई करना है, उसके लिए खुद का strategy खुद सेट करना है। और वो रैंक अच्छा अगर आप साल भर ला पाएंगे तो at the end of the year जो फाइनल एग्ज़ाम होगा उसमें भी आपका रैंक अच्छा ही आएगा। तो I hope आपको कुछ क्लैरिटी मिला होगा इस video से।
ये video अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और इस सीरीज के अगले video को देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको video अपलोड करने के तुरंत ही मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, दूसरों को भी खुश रखिए। नमस्ते।